नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अगले सत्र से सभी अंगीभूत कॉलेजों में शुरू होगी E-library. नवनियुक्त शिक्षकों की सीसीटीवी कैमरे में होगी जांच। नौ सौ इकहत्तर ANM और अठहत्तर अफसरों का हुआ तबादला और पदस्थापन। पीएम मोदी ने अमृत भारत ट्रेन को दिखाई हरी झंडी। इंडिया ए और साउथ अफ्रीका ए के बीच खेला गया दूसरा अनौपचारिक टेस्ट मैच रहा ड्रॉ। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अगले सत्र से सभी अंगीभूत कॉलेजों में शुरू होगी E-library. अगले सत्र यानी कि जुलाई में शुरू होने वाले सत्र से राज्य के सभी विश्वविद्यालयों और 260 अंगीभूत कॉलेजों के लगभग 2 लाख से अधिक विद्यार्थी और शिक्षकों के लिए E-library की सुविधा शुरू की जाएगी, जो कि बिल्कुल मुफ्त होगी। वहीं E-library के शुरू होने से विद्यार्थियों को संबंधित वर्ग की पढ़ाई के साथ साथ प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने में भी काफी मदद मिलेगी। E-library में जर्नल के साथ साथ विश्व स्तरीय पुस्तकें भी उपलब्ध रहेंगी। मालूम हो कि वर्तमान में राज्य के कुछ विश्वविद्यालयों और अंगीभूत कॉलेजों में E-library की सुविधा है, जहां शिक्षक और विद्यार्थी लॉगिन आईडी और पासवर्ड के माध्यम से कंप्यूटर, टैब या मोबाइल पर पुस्तक पढ़ने का काम कर रहे हैं। BPSC ने notice जारी कर उनचास अभ्यर्थियों को किया प्रतिबंधित। इन दिनों Bihar में बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ली गई दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर counseling जारी है। वहीं दूसरी ओर बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से फर्जीवाड़े को लेकर उनचास अभ्यर्थियों को प्रतिबंधित कर दिया गया है। दरअसल आयोग के द्वारा गलत पहचान बताने वाले अभ्यर्थियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। इन उनचास अभ्यर्थियों के द्वारा पोल नंबर, नाम, पिता का नाम और डेट ऑफ बर्थ जैसी चीजों में धोखाधड़ी की गई थी, जिसको लेकर आयोग की ओर से इन उनचास अभ्यर्थियों के नाम को पीडीएफ के रूप में BPSC की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर अपलोड कर दिया गया है। ऐसे में अब यह अभ्यर्थी अगले पांच सालों तक के लिए बिहार लोक सेवा आयोग की आगामी शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। ट्रैफिक फ्री होंगे राजधानी समेत ये चार शहर। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ की अध्यक्षता में हुई एक समीक्षा बैठक में प्रदेश के चार प्रमुख शहरों में आए दिन हो रही जाम की समस्याओं को देखते हुए इन शहरों का ट्रैफिक सर्वे कराने का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन चार शहरों का ट्रैफिक सर्वे कराने के प्रस्ताव को स्वीकृति दी गई है, उनमें Bihar की राजधानी पटना सहित मुजफ्फरपुर, भागलपुर और बिहार शरीफ के नाम शामिल है। वहीं सर्वे के दौरान इन शहरों में देखा जाएगा कि ट्रैफिक सुधार के लिए कितने अतिरिक्त signal, A N P R camera, hand held machine आदि की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा जाम का कारण बनने वाले चोक पॉइंट को भी चिन्हित किया जाएगा। नवनियुक्त शिक्षकों की सीसीटीवी कैमरे में होगी जांच। राज्य में बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ली गई दूसरे चरण के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा से चयनित नवनियुक्त शिक्षकों की भी जांच पहले चरण की नवनियुक्त शिक्षकों की तरह ही सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होगी और साथ ही नवनियुक्त शिक्षकों का थंब इंप्रेशन भी होगा, जिसकी व्यवस्था जिला मुख्यालय के द्वारा की जाएगी। इसको लेकर राज्य के सभी जिलों को आदेश दे दिया गया है। ऐसे में अगर जांच के दौरान कोई फर्जी शिक्षक पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। बता दें कि सीसीटीवी की निगरानी में होने वाली जांच प्रक्रिया के दौरान वहां संबंधित विद्यालयों के प्रधानाध्यापक भी मौजूद रहेंगे, जो यह बताएंगे कि पिछले एक माह से वहां मौजूद नवनियुक्त शिक्षक के द्वारा ही उनके स्कूल में योगदान दिया जा रहा था। एक जनवरी को Patna zoo और इको पार्क में बंद रहने वाली है ये सुविधा। नए साल के आने में कुछ ही घंटे बाकी रह गए हैं। ऐसे में सभी जगह नए साल को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। बता दें कि इस नए साल को लेकर Patna zoo सोमवार को भी खुला रहने वाला है और इस दिन टिकट के दाम बड़े लोगों के लिए सौ रुपए और बच्चों के लिए पचास रुपए कर दिए गए हैं। वहीं इसके अलावा एक जनवरी को Patna zoo में मॉर्निंग वॉक और नौका विहार बंद रहने वाला है। ऐसे में हम अगर इको पार्क की बात करें तो एक जनवरी को टिकट के दाम को बढ़ाकर बड़ों के लिए पचास रुपए और बच्चों के लिए पच्चीस रुपए कर दिया गया है। वहीं इको पार्क के अंदर भी तालाब में नौका विहार बंद रहेगा। बच्चों के लिए जो झूला है उसकी भी सुविधा लोगों को नहीं दी जाएगी और साथ ही उपद्रवियों पर नजर बनाए रखने के लिए पुख्ता इंतजाम भी किए गए हैं। नौ सौ इकहत्तर ANM और अठहत्तर अफसरों का हुआ तबादला और पदस्थापन। Bihar सरकार के वाणिज्य कर विभाग के द्वारा अठहत्तर अधिकारियों का स्थानांतरण कर दिया गया है और साथ ही अपर आयुक्त को विशेष आयुक्त में प्रोन्नति भी दी गई है। बता दें कि जिन्हें विशेष आयुक्त में प्रोन्नति दी गई है उनमें सुबोध राम, प्रणब बोध रुंगटा, शारदा नंद झा, विमला कुमारी, सुनीता कुमारी, नवीन कुमार, विपिन कुमार झा और शशि शेखर सिंह के नाम शामिल हैं। इसके साथ ही पैंसठ उपायुक्त और तेरह सहायक आयुक्त का भी स्थानांतरण किया गया है। इन सबके अलावा Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा भी नौ सौ इकहत्तर ANM का मनचाहा तबादला और पदस्थापन किया गया है। इसको लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। इस बारे में स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रमुख डॉक्टर सुनील कुमार झा के द्वारा आदेश जारी कर जानकारी देते हुए बताया गया कि स्थानांतरण ऑनलाइन पोर्टल पर अपलोड एवं संगत साक्ष्यों का सही मानते हुए किया गया है। सीताराम को समर्पित Bihar के इस मेडिकल कॉलेज में छात्रों का होगा नामांकन। एक तरफ जहां 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम का प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है, तो वहीं दूसरी ओर Bihar के समस्तीपुर में सीताराम को समर्पित 500 बेड का सराय रंजन नगर पंचायत अंतर्गत नरघोघी में छह सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की लागत से बन रहे Shri Ram Janaki medical college and hospital का 15 से 20 जनवरी के बीच उद्घाटन किया जा सकता है, जिसके बाद यहां स्वास्थ्य सेवा बहाल हो जाएगी। मालूम हो कि यहाँ 10 एकड़ में ऑडिटोरियम बनाने की भी योजना है। वहीं इस कॉलेज में प्रतिवर्ष 100 सीटों पर छात्र छात्राओं का भी नामांकन लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अस्पताल अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है। अस्पताल परिसर में ऑक्सीजन प्लांट लगाया गया है। 24 घंटे बिजली की आपूर्ति अस्पताल में होती रहे, इसको लेकर अलग से सबग्रिड स्टेशन का निर्माण कराया जा रहा है। Bihar के इस जिले में मिला एक और corona मामला। Bihar में corona ने अपने पांव पसारने शुरू कर दिए हैं। धीरे धीरे अब यहां भी corona के मामलों में वृद्धि होने लगी है, जिसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि Bihar के मुजफ्फरपुर से corona का नया मामला सामने आया है। नोडल अधिकारी डॉक्टर सी के दास के द्वारा corona के पॉजिटिव केस की पुष्टि की गई है। फिलहाल ये व्यक्ति होम आइसोलेशन में है, जिसकी तीन टाइम मॉनिटरिंग की जा रही है। वहीं विभाग की ओर से उन लोगों की भी जाँच की गई है जो इस corona मरीज के संपर्क में आए हैं। अब इसी के साथ Bihar में corona के आधे दर्जन यानी कि कुल छह मामले हो गए हैं। वहीं अगर देश की बात करें तो देश में जे एक से अब तक 160 से अधिक मरीज संक्रमित पाए गए हैं। ऑटो से शराब की खेप बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन इससे जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar के गया के बाराचट्टी थाना के डोभी चेक पोस्ट के पास का है, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा वाहन चेकिंग के दौरान झारखंड की ओर से आते एक ऑटो में बने तहखाने से शराब की बड़ी खेप बरामद की गई है। बता दें कि ऑटो के अंदर तहखाने से चौरासी बोतल विदेशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही इस दौरान उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान पुरुषोत्तम कुमार के रूप में की गई है। फिलहाल इस मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। वहीं इस मामले की जानकारी सहायक उत्पाद आयुक्त प्रेम प्रकाश के द्वारा दी गई है। विदेशी पक्षियों से गुलजार है गोगाबिल झील। कटिहार के मनिहारी अनुमंडल में लगभग 250 एकड़ में फैले Bihar के सबसे बड़े पक्षी अभ्यारण्य गोगाबिल झील इन दिनों विदेशी पक्षियों से गुलजार है, लेकिन इस झील पर अब तक जमीनी स्तर पर कोई काम नहीं हो पाया है। मालूम हो कि इस झील के विकास के लिए ग्रामीणों के द्वारा एक एकड़ जमीन दी गई है और साथ ही चौहत्तर एकड़ जमीन सरकारी भी है। वर्ष दो हजार अठारह से इसे विकसित करने की कवायद जारी है। ऐसे में अगर इस गोगाबिल झील का विकास हो जाता है तो यहाँ पर्यटकों की संख्या में भारी वृद्धि होगी और साथ ही इससे पूरे क्षेत्र का भी विकास होगा। इस झील को विकसित किया जाए, इसको लेकर मनिहारी नगर पंचायत के मुख्य पार्षद भी सरकार से ध्यान देने की बात कर रहे हैं। पीएम मोदी ने अमृत भारत ट्रेन को दिखाई हरी झंडी। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अयोध्या में पुनर्विकसित रेलवे स्टेशन अयोध्या धाम का उद्घाटन किया गया और साथ ही इस दौरान दो अमृत भारत व छह नई वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी भी दिखाई गई, जिसमें से एक अमृत भारत ट्रेन वो भी है जिसका परिचालन अयोध्या से दरभंगा के बीच होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अयोध्या से दरभंगा के बीच यह ट्रेन कुल बारह स्टेशनों पर रुकेगी। वहीं केसरिया रंग की यह अमृत भारत एक्सप्रेस एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ेगी। यह ट्रेन गार्ड रूम में मॉनिटर के साथ लगेज रूम में सीसीटीवी, दिव्यांग व्यक्ति के लिए रैंप आदि विशेषताओं से युक्त है। इसमें अंदरूनी हिस्से में फोल्डेबल स्नैक टेबल, उपयुक्त धारक के साथ मोबाइल चार्जर, फोल्डेबल बोतल धारक, बेहतर सामान रैक, एरोसेल आधारित अग्निशमन प्रणाली, रेडियन रोशनी फर्श पट्टी, खुलने योग्य दर्पण फ्रेम, स्टैंड अलोन यात्री घोषणा और सार्वजनिक सूचना प्रणाली गार्ड द्वारा संचालित पीए सिस्टम से युक्त है। देवेश चंद्र ठाकुर सीतामढ़ी से लड़ेंगे चुनाव। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में जेडीयू की ओर से भी अपनी तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा देश की राजधानी दिल्ली में हुए राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में यह घोषणा की गई कि सीतामढ़ी संसदीय क्षेत्र से जेडीयू की ओर से Bihar विधान परिषद के सभापति और पार्टी के वरिष्ठ नेता देवेश चंद्र ठाकुर दो हजार चौबीस के उम्मीदवार होंगे। बता दें कि नीतीश कुमार के द्वारा किए गए इस घोषणा के बाद Bihar के सियासी गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है और यह चर्चा शुरू हो गई है कि सीतामढ़ी के मौजूदा सांसद सुनील कुमार पिंटू का क्या होगा, उन्हें दूसरी सीट पर चुनाव लड़ाई जाएगी या टिकट की दौड़ से उन्हें बाहर कर दिया जाएगा।
अध्यक्ष पद से हटने के बाद ललन सिंह की प्रतिक्रिया। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष से इस्तीफा देने के बाद ललन सिंह के द्वारा अपनी पहली प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि जनता दल यूनाइटेड के सर्वमान्य नेता और Bihar के लोकप्रिय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने पर बहुत बहुत बधाई। पूरा जनता दल यूनाइटेड परिवार लोकतंत्र और संविधान की रक्षा के लिए आपके प्रयासों के साथ है। हमें पूरा भरोसा है कि आपके नेतृत्व में पार्टी कामयाबी के नए मापदंड स्थापित करेगी। मालूम हो कि ललन सिंह के द्वारा अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपने प्रोफाइल को भी अपडेट कर दिया गया है, जिसमें उन्होंने खुद को लोकसभा में जेडीयू का नेता लिखा है। इंडिया ए और साउथ अफ्रीका ए के बीच खेला गया दूसरा अनौपचारिक टेस्ट मैच रहा ड्रॉ। इंडिया ए और साउथ अफ्रीका ए के बीच खेले गए दूसरे औपचारिक टेस्ट मैच के पहली पारी में भारतीय टीम के आवेश खान के द्वारा 23.3 ओवर के स्पेल में चौवन रन खर्च करते हुए साउथ अफ्रीका के पांच विकेट अपने नाम किए गए। वहीं अक्षर पटेल के द्वारा भी दो विकेट अपने नाम किए गए, जिसके बाद साउथ अफ्रीका की टीम पहली पारी में दो रन ही बना सकी। उसके बाद बल्लेबाजी के लिए उतरी भारतीय टीम के द्वारा छह विकेट खोकर तीन सौ सत्ताईस रन बनाए गए, जिसमें से ध्रुव जुरेल के द्वारा उनहत्तर रन की दमदार पारी खेली गई। वहीं अक्षर पटेल के द्वारा अर्धशतकीय पारी खेली गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साउथ अफ्रीका ए और भारत ए के बीच खेली गई दूसरी अनौपचारिक टेस्ट मैच ड्रॉ रही। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ शून्य रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, फर्जीवाड़े को लेकर BPSC ने कितने अभ्यर्थियों को प्रतिबंधित किया? ऑप्शन ए बीस, ऑप्शन बी तीस, ऑप्शन सी चालीस, ऑप्शन डी उनचास। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उनचास। अगला सवाल, Bihar के किस जिले से corona का नया मामला सामने आया है? Option A Araria, option B Muzaffarpur, option C Katihar, option D Gaya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मुजफ्फरपुर। अगला सवाल, इंडिया ए और साउथ अफ्रीका ए के बीच खेले गए दूसरे अनौपचारिक टेस्ट मैच में अक्षर पटेल ने कितने विकेट अपने नाम किए? ऑप्शन ए पांच, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी दो। अगला सवाल, स्वास्थ्य विभाग के द्वारा कितने ANM का मनचाहा तबादला और पदस्थापन किया गया है? Option A 300, option B 400, option C 971, option D 1000। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 971। अगला सवाल, गोगा बिल झील के विकास के लिए ग्रामीणों के द्वारा कितनी एकड़ जमीन दी गई है? ऑप्शन ए एक एकड़, ऑप्शन बी 100 एकड़, ऑप्शन सी चौहत्तर एकड़, ऑप्शन डी 60 एकड़। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक एकड़। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, प्रिया कुमारी, अनवर करीम खान, राजकिशोर महतो, नवीन कुमार यादव, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर, प्रीति कुमारी, सोनम कुमारी, रवि कुमार राम, कन्हैया कुमार, अरविंद कुमार राय, बिट्टू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ट्रैफिक की क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।